अगर सिलेंडर बदलने के बाद gas geyser नहीं चलता तो उसे कैसे ठीक करें, यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आगे वाले क्लिप को आप ध्यान से सुनिएगा, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इसे कैसे ठीक करें। लगभग ऐसा इसलिए होता है दोस्तों कि जब हम नया सिलेंडर लगाते हैं तो उस सिलेंडर में कुछ अवांछनीय गैसें भी होती हैं जो हमारे gas geyser की पाइप में जाकर उसके प्रेशर को बढ़ा देती हैं और हम उसे या तो ऊपर से खोलकर निकालते हैं या पीछे रेगुलेटर की तरफ से निकालते हैं। लेकिन ऊपर से खोलना ख़तरनाक हो सकता है अगर आपका gas geyser इतनी ऊंचाई पर लगा हुआ है। तो आगे हम क्या करें, तो उसके लिए आपको एक आसान सी विधि अपनानी है, लेकिन सावधानी के साथ। अगर आप परिपक्व हैं तो ही यह करें। हमें सबसे पहले रेगुलेटर को उतारना होगा। आसपास कोई भी ज्वलनशील पदार्थ नहीं जलना चाहिए, कोई भी स्पार्क नहीं होना चाहिए। कोशिश कीजिए कि आप आराम से पाइप को निकाल पाएँ। अगर सब चीज़ें से ज़्यादा टाइट है तो आप उस पर गर्म पानी डालकर पाइप बाहर निकाल सकते हैं। पाइप बाहर निकालने के बाद आपको करना क्या है, गीज़र को ऑन करना है और आपको दो तीन बार गीज़र ऑन करना है और आपको उस साउंड को ध्यान से सुनना है जो अभी पीछे वाले क्लिप में आपने सुना, यानी लाइटर के बाद रिले का साउंड आपको आना चाहिए। यही वजह होती है दोस्तों, ज़्यादा गैस का प्रेशर होने से रिले ऊपर नहीं उठ पाती और जब आप उस पाइप की एयर निकाल देंगे गीजर को बार बार चलाकर तो आपकी रिले काम करना शुरू कर देगी। वो आवाज़ आप सुने तो आप आसानी से इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। मैं आपको फिर दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। दोस्तों, जब भी आपको यह समस्या आए, आपको करना क्या है कि आपके रेगुलेटर को निकालना है, उसके बाद पाइप को हटाना है और फिर gas geyser को एक दो बार चलाना है। उसके बाद रेगुलेटर को दोबारा से लगा दीजिए, पाइप को अच्छी तरह से लगाइए, लूज़ नहीं रहना चाहिए और फिर गीज़र को ऑन कीजिए तो आपको आपका गीज़र चलता हुआ मिलेगा। ऐसा तब होता है जब ज़्यादा प्रेशर गैस का पाइप में चला जाता है और जो रिले होती है हमारी वो ऊपर नहीं उठ पाती, उससे हमारा gas geyser में आग नहीं जलता। तो दोस्तों, ये काम आप आसानी से कर पाएंगे अगर आप परिपक्व हैं तो ही यह करें, नहीं तो किसी अच्छे टेक्नीशियन से ये काम करवा सकते हैं। अगर आप ये कर पाने में सक्षम नहीं हैं या फिर आपको कोई टेक्नीशियन नहीं मिल रहा तो आप एक उपाय भी कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आपको बार-बार गर्म पानी वाले टैप को खोलना है, बंद करना है, यानी गीज़र को बार-बार ऑन ऑफ करना है। कई बार ये ट्रिक भी काम कर जाती है, लेकिन अगर आपकी बैटरी या सेल डाउन होंगे तो वो और डाउन हो जाएंगे इस ट्रिक को अपनाते हुए, इसलिए बैटरी आपकी बिल्कुल नई और या फिर पूरी तरह से चार्ज होनी चाहिए। तो दोस्तों ये ट्रिक जब आप अपना सकते हैं जब आप वो पहले वाले सभी कार्य करने में सक्षम ना हो, नहीं तो किसी टेक्नीशियन की मदद से आप इस फॉल्ट फाइंडिंग को आसानी से करवा सकते हैं। यह अक्सर तभी होता है लगभग जब आप नया सिलेंडर चेंज करते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि उस सिलेंडर में एलपीजी के साथ कुछ अन्य गैसें भी होती है जिनका प्रेशर कुछ ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से कई बार उस गैस के साथ एयर भी आ जाती है, तो ये समस्या पैदा हो जाती है, उससे रिले ऊपर नहीं उठ पाती। दोस्तों एक आपको ध्यान और रखना है, अगर आपके रेगुलेटर का प्रेशर फेल हो गया है, यानी कि कई बार क्या होता है रेगुलेटर प्रेशर कंट्रोल नहीं करता, वो पूरी तरह से गैस ज़्यादा मात्रा में देता है, तो उस अवस्था में ये ट्रिक नहीं काम आएगी, उसमें आपको रेगुलेटर ही बदलना होगा। और ऐसा होता है, आपको ध्यान रखना है कि आपका रेगुलेटर तो ना ख़राब हो गया हो, इसलिए रेगुलेटर को भी बदल कर देख लीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को मत भूलिएगा, और आप फेसबुक पर भी मेरे को अवश्य फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।